पिछले लेक्चर में हम लोगों ने एक्सटर्नल स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट को डिस्कस किया था। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं internal structure of heart. Internal structure of heart. तो हम लोग देखेंगे एक्सटर्नल स्ट्रक्चर में हम लोग देखे थे हार्ट का स्ट्रक्चर। अब इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट जो है वो कैसा होता है, अगर हम लोग हार्ट का हार्ट को डाइसेक्ट करें तो हार्ट का स्ट्रक्चर कैसा दिखेगा वो हम लोग डिस्कस करेंगे, उसी का स्ट्रक्चर हम लोग बनाते हैं। तो हम लोगों ने क्या देखा था कि हार्ट जो है वो चार चैम्बर का होता है, ठीक है, दो ऑरिकल और दो वेंट्रिकल, दो ऑरिकल एंड दो वेंट्रिकल। हम लोग जो है फिर से हार्ट में वही चार स्ट्रक्चर जो है सबसे पहले बनाने का कोशिश करेंगे और फिर <clears throat> देखते हैं। और इस इंटरनल स्ट्रक्चर में हम लोग जो है वो हार्ट के आ, अंदर कैसे जो है ऑरिकल से ब्लड वेंट्रिकल में जाता है, कैसे वेंट्रिकल से ब्लड लंग्स के पास जाता है, कैसे लंग्स से ब्लड पुनः हार्ट के पास आता है, ये सब चीज़ों के बारे में भी डिस्कस करेंगे। ओके, हम लोग वहाँ पे देखे थे superior vena cava, inferior vena cava. तो इसमें हम लोग जो है इस चीज़ को भी देखेंगे कि सुपीरियर वेना कावा का ओपनिंग कहाँ होता है, इंफीरियर वेना कावा का ओपनिंग कहाँ होता है, है ना। इन सारे चीज़ों का डिस्कशन हम लोग इसी लेक्चर में करने वाले हैं। हम लोग जो अभी बना रहे हैं वो हार्ट के चैम्बर को बना रहे हैं। थोड़ा सा ध्यान से इसको देखिएगा तो आपको भी समझ में आएगा कि हार्ट का स्ट्रक्चर कैसे बनाना है। नहीं तो हार्ट का स्ट्रक्चर काफ़ी डिफ़िकल्ट लगता है, लगता है कैसे बना ये पता ही नहीं चलता है कुछ। चलिए, तो सबसे पहले हम लोग जो है वो हार्ट के स्ट्रक्चर को बनाते हैं।
चलिए, हार्ट का स्ट्रक्चर, ये तो हमारा लगभग आधा स्ट्रक्चर जो है हार्ट का कंप्लीट होने जा रहा है। इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट अगर हम लोग देखें तो कुछ इस तरह से जो है वो बनेगा, कुछ इस तरह से बनता है। हम लोग देखते हैं क्या कि ये जो है, वेंट्रिकल में ये काफ़ी जो है वो मस्कुलर स्ट्रक्चर में होता है, काफ़ी मस्कुलर स्ट्रक्चर में होता है, क्योंकि इसको जो है वो कॉन्ट्रैक्ट करना होता है, ये कॉन्ट्रैक्शन इसी में स्टार्ट होता है, इसीलिए काफ़ी मस्कुलर होता है, है ना। और इसे भी हम लोग देखे थे कि ये जो है तीन लेयर से बना रहता है, एपिकार्डियम, मायोकार्डियम और इंडोकार्डियम। तो यहाँ पे तीन आपको जो है वो लेयर भी दिखेगा। चलिए, ये हम लोग जो है वो हार्ट के स्ट्रक्चर को देख रहे हैं कि हार्ट का स्ट्रक्चर, इंटरनल स्ट्रक्चर जो है वो कुछ इस तरह से होता है। ओके, फिर हम लोग जो है वो देखते हैं कि यहाँ पे वही पल्मोनरी वेन, इधर से भी पल्मोनरी वेन लगा हुआ रहता है। ठीक है, अब जो है इसका हम लोग लेबलिंग कर लेते हैं कि कौन सा पार्ट क्या है। तो सबसे पहले जो है वो हम लोग देखते हैं कि ये जो पोर्शन है बीच पे, यहाँ पे एक दो तीन चार, दो पल्मोनरी वेन से इधर, इधर से आ रहा है, दो इधर से, तो टोटल चार। ये जो है वो ओपनिंग ऑफ पल्मोनरी वेन है। ये क्या है? Opening of pulmonary vein, opening of Pulmonary vein, opening of pulmonary vein. Pulmonary vein left lungs और राइट लंग्स से जो आ रहा है वो इसी पोर्शन में जा करके यहीं पे जो है वो ओपन होता है, इसीलिए इसको हम लोग बोले opening of pulmonary vein. Okay, दूसरा है कि ये जो हम लोग पार्ट देख रहे हैं यहाँ से जो है ये बाइसिप्ट वाल्व और ट्राइसिप्ट वाल्व पे एक स्ट्रक्चर जा कर के ओपन अटैच किया हुआ रहता है, जो इस वाल्व को खुलने में मदद करता है। स्ट्रक्चर जो है वो अभी कंप्लीट नहीं बोल सकते हैं। ओके, तो हम लोग देखते हैं कि ये जो ओपनिंग है ये पल्मोनरी, इसको हम लोग क्या बोले थे, ये जो है हमारा वो पल्मोनरी वेन था जो लंग से कनेक्टेड रहता है। तो चारों पल्मोनरी वेन का ओपनिंग जो है वो आपको किसमें मिलेगा, तो हम लोग देखते हैं कि ये जो ऑरिकल में, और किस ऑरिकल में, तो आपको लेफ्ट ऑरिकल में दिखेगा। लेफ्ट ऑरिकल जो है उसमें जो है आपको दिखेगा चारों का ओपनिंग, चारों जा कर के वहाँ पे ओपन होता है। दूसरा जो पार्ट है वो हम लोग देखते हैं क्या, ये, ये जो पार्ट है इसको बोलते हैं क्या, थिक वॉल ऑफ वेंट्रिकल। ये थिक वॉल ऑफ वेंट्रिकल है जो कॉन्ट्रैक्शन में मदद करता है, क्योंकि वेंट्रिकल को कॉन्ट्रैक्ट करके ब्लड को जो है वो लंग्स के पास और पूरे बॉडी में भेजना होता है, तो इसके कारण से इसका जो वाल है वो काफ़ी, अ, थिक हो जाता है, है ना। उसके बाद हम लोग देखते हैं क्या कि ये जो है यहाँ पे दो वाल्व आप लोग को दिख रहा होगा, इसको बोलते हैं बाई कप्सिड वाल्व, ठीक है। और ये जो बाई कप्सिड वाल्व है ये क्या करता है, ये वाल्व जो है जब ऑरिकल में यानी कि लेफ्ट ऑरिकल में ब्लड बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो ये बाइसिप्ट बाइकप्सिड वाल्व जो है वो ओपन होता है, सारा ब्लड आ जाता है कहाँ पे, वेंट्रिकल में। उसी तरह ये जो देख रहे हैं इसको बोलते हैं ट्राइकप्सिड वाल्व, ट्राइकप्सिड वाल्व ये जो है वो चला जाता है यहाँ। उसी तरह ये ट्राइकप्सिड वाल्व जो है जब ऑरिकल में, राइट ऑरिकल में जो है वो ब्लड जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा तो ये ओपन होता है और ब्लड जो है आ जाता है कहाँ पे, वेंट्रिकल में। ओके, तो ये जो है इधर दो रहता है इसीलिए बाई, और इधर जो है तीन है इसीलिए ट्राई। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि आ, ये जो बीच में हम लोग अगर देखें तो टोटल इसमें ग्रूव या सुल्कस जो है वो कितना दिखेगा, तो वो हम लोग अभी डिस्कस करेंगे। बीच में एक लाइन गया हुआ है, है ना, जिसको हम लोग बोलते हैं Right auriculo ventricular aperture, right auriculo ventricular aperture और वो ट्राइसिप, सॉरी ट्राइसिप्ड वॉल, इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम। ये जो है एक लाइन यहाँ पे जो गया हुआ है, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, interventricular septum, inter septum, interventricular septum. Interventricular septum, septum मतलब होता है लेयर जो क्या कर रहा है, वेंट्रिकल को दो पार्ट में बांट रहा है, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं इस वाले पार्ट को, इसको बोलते हैं पेपिलरी मसल्स, पेपिलरी मसल्स है ना। और ये पेपिलरी मसल्स जो है वो किसके साथ होता है, विथ <coughs> कॉर्डे टेंडाइन, कॉर्डे टेंडाइन इसके साथ होता है, जिसको बोलते हैं क्या, पेपिलरी मसल्स, जो वाल्व को खुलने में मदद करता है, किसको, तो बाइसेप्ड और ट्राइसेप्ड, इधर भी वही चीज़ होता है। उसके बाद हम लोग देखते हैं आ, कि यहाँ पे जो है वो ओपनिंग होता है दो, ये जो राइट ऑरिकल है, अच्छा सॉरी यहाँ पे हम लोग जो है वो वेंट नहीं बना पाए स्ट्रक्चर, तो इसका ओपनिंग यहाँ होता है, इसको हम लोग बोलते हैं opening of, of superior vena cava. और यहाँ पे जो है एक ओपनिंग है जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, ओपनिंग ऑफ इंफीरियर कावा, ठीक है, opening of inferior vena cava, ठीक है। यानी कि जो सुपीरियर और इंफीरियर वेना कावा है दोनों का ओपनिंग कहाँ पे होता है, दोनों का ओपनिंग जो है वो राइट ऑरिकल में होता है, ओके, राइट ऑरिकल में। लेफ्ट ऑरिकल में ओपनिंग ऑफ पल्मोनरी वेन का, और राइट ऑरिकल में जो है वो opening of superior and inferior vena cava का, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं कोरोनरी साइनस का भी ओपनिंग यहाँ पे होता है एक साइड में। हम लोग देखते हैं क्या कि ये ओपनिंग जो है वो किसका है, तो ये ओपनिंग इसको हम लोग बोलते हैं opening of ठीक है, कोरोनरी साइनस, कोरोनरी साइनस का ओपनिंग होता है, जो कि वो भी जो है आपका कहाँ मिलेगा, राइट ऑरिकल में ही मिलेगा। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे जो है वो सेमिलुनर वाल्व होता है, थ्री सेमिलुनर वाल्व कहाँ पे, तो ये जो देख रहे हैं ये एक दो तीन, एक दो तीन, इसका नाम है क्या, सेमिलुनर वाल्व। इसको हम लोग बोलते हैं क्या, थ्री तीन होता है, इसलिए थ्री सेमी लूनर वाल्व। ये दोनों साइड में, यानी कि सिस्टमिक आयोटा का में भी होता है और पल्मोनरी आयोटा में भी होता है, दोनों में ये सेमिलुनर वाल्व होता है, है ना। अब जो है हम लोग देखें अगर ये टोटल हार्ट का स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है, हार्ट जो है वो इतने स्ट्रक्चर से ये इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट हो गया। अगर इसमें हम लोग ग्रूव की बात करें तो एक और ग्रूव होता है जहाँ पे हम लोग जो है वो इंटर वेंट्रिकुलर सेप्टम देखें, हम लोग इंटर एट्रियल सेप्टम और एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम को नहीं देखें। जैसे ये स्ट्रक्चर जो है, ये स्ट्रक्चर ये जो डिवाइड करता है, तो ये स्ट्रक्चर जो है, ये स्ट्रक्चर किसके किसके बीच है, दोनों ऑरिकल के बीच है, ये राइट और लेफ्ट ऑरिकल के बीच ये, अ, लेयर है। तो दोनों ऑरिकल को जो है वो बांटने का काम किया, तो इसको बोलते हैं इंटर एट्रियल सेप्टम। इसको क्या बोलते हैं, इंटर एट्रियल सेप्टम। और ये जो लेयर है यहाँ पे जो देख रहे हैं हम लोग, है ना, ये ऑरिकल और वेंट्रिकल दोनों को जो है वो क्या कर रहा है, बांटने का काम कर रहा है, है ना। ये ऑरिकल और वेंट्रिकल दोनों को जो है वो डिवाइड करने का काम, सेपरेट करने का काम कर रहा है, तो इसको बोलते हैं इंटर वेंट्रिकुलर सेप्टम, ठीक है, inter sorry inter auriculo ventricular septum या atrio intrio ventricular septum, atrio ventricular septum, ठीक है। तो ये तीन पार्ट्स है, तीन सेप्टम है, तीन ग्रुप है जो हार्ट को चार चैम्बर में डिवाइड करता है। सबसे पहले अगर देखें तो इंटर एट्रियल सेप्टम जो क्या किया, दोनों ऑरिकल को बांटा, इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम जो दोनों वेंट्रिकल को बांटा, उसके बाद एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम जो ऑरिकल और वेंट्रिकल को बांटा। तो अगर हम लोग देखें तो टोटल चार चैम्बर होता है हार्ट का, और यही चार चैम्बर पाया जाता है। ये इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट है। ये हम लोग पहले देख चुके हैं कि ये सिस्टमिक आयोटा, ये पल्मोनरी आयोटा, ये inferior vena cava, superior vena cava, है ना, right auricle, left auricle, right ventricle, left वेंट्रिकल। अब यहाँ पे आप लोग जो है बहुत सारे चीज़ को डिस्कस कर सकते हो, पूरे हार्ट के फंक्शन को इसी डायग्राम से समझ सकते हैं। कैसे? तो हम लोग क्या देखते हैं कि ब्लड जो है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को, जैसे हम लोग पिछले लेक्चर में पढ़े कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कलेक्ट कौन करता है, पूरे बॉडी से वो सुपीरियर और इंफीरियर वेना कावा के थ्रू आकर के आता है किसके पास, राइट ऑरिकल के पास। राइट ऑरिकल के पास जब ब्लड जो है वो आ रहा है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, तो यहाँ पे ब्लड का प्रेशर जब बढ़ेगा तो ये जो सेमिलुनर सॉरी ट्राइकस्पिड वाल्व जो है वो ओपन होगा। वो ओपन होगा तो सारा ब्लड जो है वो कहाँ आ जाता है, वेंट्रिकल के पास। पहले फंक्शन आप लोग देख लीजिए, वेंट्रिकल के पास आ गया। वेंट्रिकल जो है जब इसमें पंपिंग स्टार्ट होता है, ये पंप करता है तो वेंट्रिकल पंप किया, सारा ब्लड जो है वो क्या होता है, तो जैसे ही वेंट्रिकल पंप किया ये वाल्व जो है बंद हो जाएगा और ये जो सेमिलुनर वाल्व है ये ओपन हो जाएगा और सेमिलुनर वाल्व के थ्रू ये पल्मोनरी आयोटा के थ्रू चला जाएगा किसके पास, लंग्स के पास। लंग्स के पास चला गया पल्मोनरी आयोटा के थ्रू। अब हम लोग देखे थे लंग्स के पास क्या होता है, चूँकि इसमें जो है कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा है, लंग्स में ऑक्सीजन ऑलरेडी जमा है, तो वहाँ पे ऑक्सीजन ज़्यादा रहता है। यहाँ पे क्या है, इस ब्लड यहाँ से जो ब्लड जा रहा है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा है, तो परसेंटेज ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन कम और ज़्यादा होने के कारण उसमें डिफ्यूजन स्टार्ट हो जाता है और कार्बन डीऑक्सीजनेटेड ब्लड से कार्बन डाइऑक्साइड निकल करके लंग्स के पास चला जाता है और लंग्स के पास जो ऑक्सीजन रहता है वो ब्लड में मिल जाता है। अब जैसे वो ब्लड जो ऑक्सीजनेटेड हुआ तो पल्मोनरी वेन के थ्रू वो जो है आता है और हम लोग देखते हैं कि कहाँ पे आ गया, राइट लेफ्ट ऑरिकल के पास। यहाँ पे पल्मोनरी वेन का ओपनिंग होता है तो सारा ब्लड यहाँ पे आ गया। यहाँ पे आता है, जब ब्लड का प्रेशर यहाँ पे बढ़ेगा तो ये बाइकस्पिड वाल्व ओपन होगा और सारा ब्लड जो है वो लेफ्ट वेंट्रिकल में आ जाएगा। लेफ्ट वेंट्रिकल में आने के बाद हम लोग क्या देखते हैं कि जब ये कॉन्ट्रैक्ट करता है तो फिर से ये जो है थ्री सेमिलुनर वाल्व ओपन होगा और ये सिस्टमिक आयोटा के थ्रू पूरे बॉडी में, पूरे बॉडी में जो है ये जाने के बाद हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे सेलुलर रिस्पायरेशन होता है। सेलुलर रिस्पायरेशन में जो है कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन होता है, है ना। वैसे एटीपी का भी फॉर्मेशन होता है, बट कार्बन डाइऑक्साइड, वो कार्बन डाइऑक्साइड पुनः ब्लड में मिलेगा और ब्लड से वो जो है वो पुनः सुपीरियर और इंफीरियर वेना कावा के थ्रू राइट ऑरिकल के पास। तो आप देख सकते हो ऐसे ह्यूमन के ब्लड CIRCULATION को बोलते हैं डबल CIRCULATION. क्यों बोलते हैं डबल CIRCULATION? सो यहीं से समझ सकते हैं। एक बार जो है वो ब्लड आया पूरे बॉडी से, पूरे बॉडी से राइट ऑरिकल के पास, फिर राइट वेंट्रिकल के पास ये पंप किया और लंग्स के पास, लंग्स से पुनः हार्ट के पास, यानी ऑरिकल पंप किया और लंग्स के पास गया, लंग्स से सॉरी राइट वेंट्रिकल पंप किया, लंग्स के पास गया, लंग्स से लेफ्ट ऑरिकल के पास एक सर्कुलेशन हुआ, यानी कि हार्ट से निकला और पुनः हार्ट के पास आया। दूसरा लेफ्ट वेंट्रिकल पंप किया, पूरे बॉडी में गया और पूरे बॉडी से राइट ऑरिकल के पास आया, तो डब दो बार सर्कुलेट किया, है ना, इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं क्या, डबल सर्कुलेशन। तो इस स्ट्रक्चर को आप लोग देखो, इस स्ट्रक्चर को जो है वो बना लेना है, है ना। और <clears throat> हम लोग जो है वो देखते हैं कि वाल्व जो है वो सुपीरियर वेना कावा में भी होता है, जिसको बोलते हैं स्टेशियन वाल्व, और वाल्व जो है कोरोनरी साइनस में भी होता है, जिसको बोलते हैं थेविसियन वाल्व, ठीक है। ये कोरोनरी साइनस में भी वाल्व होता है, उसको बोलते हैं थेविसियन वाल्व, और सुपीरियर वेना कावा में भी वाल्व होता है, उसको बोलते हैं स्टिशियन वाल्व। अगर वाल्व नहीं रहे तो ये जब ब्लड यहाँ से पंप करने वाला रहेगा तो इसी पुनः वापस चला जाएगा। तो वाल्व बहुत ज़रूरी होता है, है ना, जो ब्लड को बैक फ्लो होने से बचाता है। उसके बाद हम लोग देखें कि आ, बाकी के पास जो है वो आ, कोई वाल्व नहीं होता है, ठीक है, यानी कि इन्फीरियर वेना कावा के पास कोई वाल्व नहीं होता है। तो ये था हार्ट का स्ट्रक्चर, है ना। और यहाँ पे हम लोग जो है वो फिर से एक बार हम आप लोग को जो है वो डबल सर्कुलेशन को समझा देते हैं इसी में या अलग अलग डायग्राम में ये स्ट्रक्चर आप लोग जो है याद रखिएगा तो काफ़ी काम देगा, है ना। चलिए, डबल सर्कुलेशन काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है, डिफाइन डबल सर्कुलेशन। तो डबल सर्कुलेशन क्या होता है ये जानना चाहिए, क्योंकि ब्लड जो है दो बार सर्कुलेट कर रहा है, एक बार हार्ट से लंग्स के पास और लंग्स से पुनः हार्ट के पास, और एक बार हार्ट से पूरे बॉडी में और पूरे बॉडी से फिर हार्ट के पास। तो एक बार लंग्स के पास गया, सिर्फ लंग्स के पास गया, और एक बार जो है पूरे बॉडी में गया, तो दो बार इसका ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं डबल सर्कुलेशन। ओके, अब हम लोग देखते हैं क्या कि हार्ट जो है वो ब्लड लेके आया है ना, डबल सर्कुलेशन में देखें तो ये जो है वो डबल सर्कुलेशन कैसे होता है। जैसे ये हो गया राइट ऑरिकल, ये हो गया लेफ्ट ऑरिकल, ये हो गया राइट वेंट्रिकल, ये हो गया लेफ्ट वेंट्रिकल। हम लोग देखें क्या कि पूरे बॉडी से ब्लड जो है वो किसके पास आ रहा है, ये आ रहा है राइट ऑरिकल के पास। ये ब्लड में सी ओ टू की मात्रा ज़्यादा होगी, ठीक है। पूरे बॉडी से जो है ये किसके थ्रू, तो सेल और टिश्यू के थ्रू ये ब्लड आता है, क्योंकि वहीं पे जो है वो क्या होता है, सेलुलर रिस्पायरेशन होता है, जिसके कारण से सी ओ टू वाला ब्लड का फॉर्मेशन होता है, इसमें सी ओ टू की मात्रा ज़्यादा है। जब ये ब्लड आएगा सी ओ टू ब्लड यहाँ पे, तो यहाँ पे हम लोग देखे थे कि कौन सा बल्ब होता है, ट्राइकस्पिड वाल्व होता है। इसके थ्रू सी ओ टू यहाँ पहुँच गया, सी ओ टू वाला ब्लड। अब जो है यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो है वो हमारा लगा रहता है पल्मोनरी एओर्टा, जो इसको जाता है किसके पास लेके, लंग्स के पास। तो हम लोग देखते हैं कि ये जो है वो लंग्स के पास चला गया, ये हो गया आपका राइट लंग्स और ये हो गया क्या आपका लेफ्ट लंग्स। ओके, हम लोग देखते हैं क्या कि यहाँ पे जो है जब आया ये लंग्स के पास आ गया, तो लंग्स जो है वो क्या करता है, इसको जो है ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को डिफ्यूज करवाता है, ऑक्सीजन जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ऑक्सीजनेटेड करता है, और ये जो है वो क्या करता है, इसको जो है वो पल्मोनरी वेन के थ्रू जो है वो भेज देता है कहाँ पे, लेफ्ट ऑरिकल के पास। यहाँ से भी जो है वो पल्मोनरी वेन के थ्रू पहुँच जाता है किसके पास, लेफ्ट ऑरिकल के पास। ये पहुँच गया कहाँ पे, लेफ्ट ऑरिकल के पास। लेफ्ट ऑरिकल में हम लोग देखे थे ये चारों के लिए ओपनिंग होता है, तो यहाँ पे जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ गया, इसमें क्या रहता है, ऑक्सीजन रहता है, ऑक्सीजन रहता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ गया, लंग्स है। ये आता है तो ये ब्लड जो है यहाँ पे बाइकस्पिड वाल्व के थ्रू आ गया वेंट्रिकल के पास। वेंट्रिकल इसको पंप करता है तो ये सिस्टमिक आयोटा के थ्रू पूरे बॉडी में, सिस्टमिक आयोटा के थ्रू कहाँ चल जाएगा, पूरे बॉडी में। फिर पूरे बॉडी में इसका सेलुलर रिस्पायरेशन होता है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि एक बार जो है वो पंप होकर के वेंट्रिकल पंप किया, लंग्स के पास गया, लंग्स से पुनः राइट, लेफ्ट ऑरिकल के पास आया, वेंट्रिकल पंप किया, लेफ्ट वेंट्रिकल पूरे बॉडी में गया और बॉडी से पुनः राइट ऑरिकल में आया। इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं क्या, डबल सर्कुलेशन। ओके, जहाँ पे ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का सर्कुलेशन होता है। तो ये चीज़ हम लोग जो स्ट्रक्चर में देखे थे वहाँ से भी हम लोग जो है वो पढ़े और एक ऐसे भी पढ़े, और हम लोग रिस्पायरेशन चैप्टर में भी इस चीज़ को डिस्कस किए थे कि डबल सर्कुलेशन क्या होता है। ओके, हम लोग जो है वो हार्ट के स्ट्रक्चर में और क्या देख सकते हैं, तो हार्ट के स्ट्रक्चर, ये हार्ट जो है काफ़ी, मतलब काफ़ी जो है वो इम्पोर्टेंट पार्ट है, ये तो हम लोग को पता चल रहा है, क्योंकि यही जो ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का जो है सर्कुलेशन करवा रहा होता है। और हम लोग क्या देखें कि हार्ट को जो है वो चार पार्ट में, चार चेम्बर में, चार चेम्बर में जो बांटने का काम है वो कौन कर रहा है, सेप्टम। और कितने तरह के सेप्टम इन्वॉल्व हो रहे हैं, तो तीन तरह का, उसको हम लोग ग्रुप्स भी बोलते हैं, ठीक है, या इसको हम लोग जो है एक और नाम से जानते हैं सुलसी। ओके, तो हम लोग देखते हैं ये तीन तरह का होता है। कितने तरह का है, तीन तरह का।
जो हार्ट को चार चैम्बर में बांट रहा है। हम लोग देखते हैं कि between left and right auricle, between किसके किसके बीच होता है, तो between left and right auricle, ठीक है, between left and right auricle. तो लेफ्ट और राइट ऑरिकल के बीच हम लोग स्ट्रक्चर में बनाए थे, तो लेफ्ट और राइट ऑरिकल के बीच जो है उसको हम लोग बोलते हैं क्या, inter atrial septum, inter atrial septum. उसके बाद जो है वो बिटवीन ऑरिकल एंड वेंट्रिकल के बीच, बिटवीन ऑरिकल एंड वेंट्रिकल, जो ऑरिकल और वेंट्रिकल के बीच है इसको हम लोग दिए थे एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम, वेंट्रिकुलर सेप्टम, ठीक है। उसके बाद जो है हम लोग देखें कि between left and right ventricle किसके किसके बीच, तो between left and right ventricle, तो ये दोनों के बीच जो हुआ उसको हम लोग बोलते हैं इंटर, हाँ, वेंट्रिकुलर, वेंट्रिकुलर सेप्टम, ओके। हम लोग देखें कि ऑरिकल और वेंट्रिकल को जो बांट रहा है उसको बोलते हैं इंट, अ, दो। सबसे पहले हार्ट, अगर हार्ट हम लोग जो है एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर में ले लें तो सबसे पहले उसको दो चैम्बर में बांटने का काम एट्रियो वेंट्रिकुलर सेप्टम किया। अब ये यानी कि ऑरिकल और वेंट्रिकल में बांट दिया। उसके बाद ऑरिकल को दो चैम्बर और वेंट्रिकल को दो चैम्बर में, वेंट्रिकल को इंटर वेंट्रिकुलर सेप्टम और ऑरिकल को इंटर एट्रियल सेप्टम, ये जो है वो दो दो भाग में बांट दिया। टोटल हार्ट कितने चैम्बर का हो गया, चार चैम्बर का, ओके। तो हार्ट को चार चैम्बर में बांटने के लिए जो सेप्टम होता है उसको हम लोग, या ग्रुप्स, आप अगर हार्ट को देखो तो ये आपको बाहर से भी दिख जाएगा, क्योंकि जहाँ पे ये होता है, आ, सेप्टम जहाँ पे होगा वहाँ पे ये काफ़ी जो है वो गड्ढा जैसा, ऑलरेडी दिखता है, गड्ढा जैसा, जिससे हमको पता चल जाता है कि हार्ट जो है वो कितने चैम्बर में डिवाइड कर रहा है, कितने चैम्बर में है, ठीक है। ये हम लोग देख लिए।
और अगर हम लोग बात करें हार्ट के और फंक्शन के, तो इंटरनल स्ट्रक्चर में जो सेमिलुनर वाल्व या जो वाल्व है, वाल्व स्पेशली हम लोग वाल्व के बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं। आप लोग जो है वो साइकिल का, साइकिल में कभी हवा दिए होंगे तो उसमें जो है वाल्व को देखे होंगे। ओके, तो हम लोग क्या देखते हैं कि वाल्व जो रहता है वो क्यों रहता है, वो किसी भी चीज़ को, जैसे अगर हवा की बात करें तो एक दिशा में उसको फॉरवर्ड करवाता है, बैक नहीं आने देता है। बस उसी तरह से हार्ट में जो है वाल्व का भी काम है। क्या किया कि ये जो है ऑरिकल से जब वेंट्रिकुलर के पास गया तो वाल्व ओपन हुआ, है ना। ऑरिकल जैसे राइट, अगर राइट ऑरिकल से राइट वेंट्रिकल के पास जा रहा है तो क्या हो रहा है, वाल्व वहाँ पे ओपन हुआ, वाल्व ओपन हुआ। और जब वेंट्रिकल पंप करता है तो अगर वाल्व नहीं रहता तो सारा ब्लड जो है वो पुनः ऑरिकल के पास चला जाता है, लेकिन वाल्व जो होता है वो क्या करता है, वो बंद हो जाता है। जैसे वेंट्रिकल पंप किया तो वाल्व जो है वो बंद हो गया, अब ब्लड को जो है ऑरिकल के पास तो नहीं जाने देगा, ऑरिकल के पास नहीं जाने देगा तो वाल्व जो है, ब्लड जो है वो अलग रास्ता खोजेगा। तो देखा वहाँ पे हम लोग देखते हैं कि सेमिलुनर वाल्व ओपन होता है। एक चीज़ और ध्यान में रखने की बात है कि ऐसा नहीं है कि ब्लड जो है वो आगे आएगा राइट ऑरिकल, राइट ऑरिकल के पास, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल के पास गया, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल से जो है वो लंग्स के पास गया, फिर लंग्स से जो है वो लेफ्ट ऑरिकल के पास आया, फिर लेफ्ट ऑरिकल से लेफ्ट वेंट्रिकल, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल से पूरे बॉडी में। ऐसा नहीं है। होता क्या है कि जो ऑरिकल है वो दोनों लेफ्ट और राइट दोनों एक साथ कॉन्ट्रैक्ट करता है और दोनों का ब्लड जो है एक साथ वेंट्रिकल में जाता है। जैसे राइट ऑरिकल से जो है वो आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट वेंट्रिकल के पास और लेफ्ट ऑरिकल से ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल के पास, वहाँ पे जो दोनों का जो वाल्व खुलता है, है ना, बाइसिड, बाइकप्सिड और ट्राइकप्सिड, वो एक साथ खुलता है और एक साथ जाता है। वेंट्रिकल भी कॉन्ट्रैक्ट करता है तो एक साथ करता है दोनों, लेफ्ट और राइट, ऐसा नहीं कि अलग-अलग टाइमिंग पे करेगा, तो दोनों एक साथ करता है, जिससे एक से ब्लड जो है वो पूरे बॉडी में और एक से ब्लड जो है वो लंग्स के पास, राइट वेंट्रिकल से लंग्स के पास और लेफ्ट वेंट्रिकल से पूरे बॉडी में। ये उसका फंक्शन है। लेकिन जिस तरह से हम लोग देख रहे थे तो लगता है बोलने में कि आगे ये करता है फिर वो करता है, ऐसा नहीं है, दोनों का कॉन्ट्रैक्शन एक साथ होता है। यही कारण है कि एक साथ कॉन्ट्रैक्ट किया, एक साथ ब्लड पंप किया और ब्लड जो दो अलग-अलग डायरेक्शन में जा रहा है, इसीलिए इसको बोला जाता है क्या, डबल CIRCULATION। नहीं तो अगर स्टेप वाइज इस तरह से होता तो हम लोग इसको जो है वो डबल CIRCULATION टर्म नहीं भी देते तो ठीक था। ओके, तो ये इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट है। अब हम लोग देखेंगे कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट करता है उसको हम लोग बीट बोलते हैं। कैसे हार्ट बीट होता है, और जब भी आप लोग जो है इस बीट को सुनते हैं, मतलब हार्ट बीट जैसे आया तो एक साउंड आता है, वो साउंड किसके कारण से आता है, कौन आवाज़ करता है, इसके बारे में हम लोग जो है अगले लेक्चर में देखेंगे, जो टॉपिक होगा हमारा heart beat. Okay, thank you.